हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप लोग? I hope आप लोग ठीक से होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपने ओमान का वीज़ा अप्लाई कर रखा है या फिर आपको वीज़ा मिल जाता है, चाहे आपका वर्क वीज़ा हो या फिर विजिट वीज़ा है, और वीज़ा को लेकर के आपके माइंड में कोई भी सवाल है कि आपका वीज़ा रियल है या फिर फेक है, क्या एजेंट आपको वीज़ा को एडिट करके दे दिया है या फिर आपका वीज़ा जेन्युइन है, ऐसे में आपको अपने वीज़ा को चेक करना हो तो आप जो है उसको कैसे चेक करेंगे एंड कैसे आप उसका दूसरा भी प्रिंट ऑनलाइन निकाल सकते हैं। सो बने रहिए आज की इस वीडियो में, कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं ताकि आप अपने वीज़ा को चेक कर पाएँ कि आपका वीज़ा ऑनलाइन शो कर रहा है या फिर नहीं शो कर रहा है, आपका वीज़ा कब इशू हुआ है एंड आपके वीज़ा की वैलिडिटी कब तक के है, क्या आपका वीज़ा एम्प्लॉयमेंट वीज़ा है या फिर विजिट वीज़ा है या फिर ई वीज़ा है। सो यह सारा डिटेल भी आप चेक कर पाएंगे। सो करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या कंप्यूटर के स्क्रीन पे आना है और आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं उसको ओपन कर लेना है। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने जो है ओमान के ई वीज़ा वेबसाइट को ओपन कर रखा है। यहीं से आपको भी वीज़ा को चेक करना है। सो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट जो है इसके ऑफिशियल पेज पर आ जाएंगे। सो, जैसे आप इस पे आएंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, वीज़ा को चेक करने के लिए आपको यहाँ पे कई सारा ऑप्शन मिल जाता है। फर्स्ट जो है होम का है and know your visa type and track your visa application. तो यहाँ सबसे ऊपर वाले में आपको क्लिक कर देना है ट्रैक योर वीज़ा एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे। एंड जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर ट्रैक योर एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप यह डिटेल टाइप करके अपने वीज़ा को चेक कर सकते हैं। सो बात करें सबसे पहले वीज़ा एप्लीकेशन नंबर की, तो अगर आपको जो वीज़ा मिल गया है तो उस पे जो है आपको वीज़ा एप्लीकेशन नंबर मिल जाता है। सो बने रहिएगा, वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूं कि जो आपको वीज़ा मिला होगा उस पे वीज़ा नंबर कहां पर होता है। सो चलिए सबसे पहले यहां पर वीज़ा नंबर को जो है टाइप कर लेते हैं। ठीक है, वीज़ा नंबर टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे ट्रैवल डॉक्यूमेंट नंबर टाइप करना है। यहाँ पे आपको अपना जो है पासपोर्ट नंबर टाइप कर लेना है। एंड उसके बाद आना, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है डॉक्यूमेंट्स नेशनैलिटी। तो इस पर क्लिक करके आपको अपना नेशनैलिटी जो है चूज कर लेना है। आप इंडिया से हैं या फिर बांग्लादेश से हैं, जिस भी कंट्री से हैं उसको यहाँ पर चूज करेंगे। एंड टैक्स वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है। सो यहाँ पे जो कैप्चर दिख रहा है आपको सिंपली नीचे बॉक्स में टाइप कर लेना है। सो फ्रेंड्स, यह डिटेल टाइप करने के बाद आपको करना क्या है, नीचे सर्च का ऑप्शन मिलता है राइट साइड में, सो आपको इस पर क्लिक कर देना है। सो फ्रेंड्स, यह सारा डिटेल टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चर टाइप कर लेना है।
एंड उसके बाद सर्च वाले पे क्लिक कर देना है। सो जैसे ही आप सर्च वाले पे क्लिक करते हैं आपके सामने जो है डिटेल ओपन हो जाएगा। जैसे कि आपको नीचे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा visa number, travel document number and visa status. अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना वीज़ा स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका वीज़ा अप्रूवल है या फिर पेंडिंग में है या फिर रिजेक्ट हो गया है। सो यहाँ से यह भी डिटेल आप जो है चेक कर सकते हैं। एंड लास्ट ऑप्शन जो है पेमेंट रिसिप्ट की बात करें तो यहाँ पे एक पीडीएफ फाइल में भी आपको फाइल मिल जाता है, इसको आप चाहे तो डाउनलोड भी करके चेक कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए इस पर क्लिक कर देना है। तो आपके सिस्टम या मोबाइल फ़ोन में यह फाइल जो है डाउनलोड हो जाएगी। सिंपली आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करते हैं तो आपके सामने वीज़ा ओपन हो जाएगा। यहाँ बात करें वीज़ा का पेमेंट पैड है या फिर नहीं है तो यहाँ पे यह भी डिटेल चेक कर सकते हैं कौन से डेट में आपका वीज़ा का पेमेंट हुआ है। वीज़ा टाइप की बात करें तो यहाँ पे आपको यह भी देखने को मिल जाता है कि आपका वीज़ा एम्प्लॉयमेंट है या फिर विजिट वीज़ा है। यहाँ पे आप यह भी चेक कर सकते हैं। वीज़ा एप्लीकेशन नंबर मिल जाता है। एंड सो फ्रेंड्स, ऐसे जो है आप अपने वीज़ा को वेरीफाई कर सकते हैं, ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो दोस्तों में शेयर कीजिए एंड वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.